हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई योटूब चैनल आज की इस वीडियो में हम गीतब की तरफ से मिलने वाला स्टूडट डेवलपर पैक के लिए कैसे अपलाय करना है इसकी सारी प्रोसेस इस वीडियो में जानेंगे ठीक है तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट ड से कॉलेज में डिपलोमा होल्डर होना चाहिए ठीक है तो सबसे पहले आपका एक गितब अकाँंट होना चाहिए अगर नहीं है तो आप सिम्पली गूगल पर गितब सर्च करके अपना साइन अप कर लिए ठीक है तो एक बार आपका अकॉंट बन गया गितब का तो उसके बाद आपको simply github student developer pack सर्ज करना है ठीक है तो मैंने सर्च कर दिया है अभी आपको first link पर ही click कर देना है ठीक है अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं sign up for student developer pack तो मैं simply इस पर click करूंगा लेकिन सबसे पहले हम इसमें इस pack में कौन-कौन से offers है वो देख लेते हैं ठीक है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको 12 month subscription मिलने वाला है कानवा प्रो का ठीक है उसके साथ ही मैं नीचे नीचे scroll down करते जाओंगा आप देख सकते हैं कितने सारे offers मिलने मिलने वाले माइक्रोसप्ट एजियोर एजी केटिव का आपको six month का 60 plus courses है उसमें वो भी free pack मिलने वाला है आप यहाँ पर domain name भी खरीच सकते हैं email hosting भी मिलने माला इसमें आपको ठीक है मैं नीचे बस scroll down करते जा रहा हूँ आप देख लीजिए कितने सारे offers हैं इसमें कि तो आप इसके लिए जरूर से apply किजिए ठीक है तो यह था इस package के अंदर तो आहम simply sign up for student developer pack करते हैं ठीक है अभी ऐसा कुछ interface open होगा students और teachers के लिए तो आपको student के लिए apply करना है ठीक है get many fields for student ठीक है अभी आप देख सकते हैं you have already submitted one request ठीक है तो इस pack के लिए मैंने already apply किया था और वो pack मुझे within two days के अंदर मिला है ठीक है तो हो सकता है आपको कुछ extra time रख सकता है लेकिन generally आपको one year two days में मिल जाएगा उसके लिए simply आपको अगर आपका identity card है तो उसकी photo upload करने पड़ेंगी या आप अपनी mark sheet और even अपना अभी classes तो online चल रहे तो उसका time table भी upload कर सकते हैं ठीक है तो अभी आप यहापर देख सकती है eligibility at least 13 years old और उसके साथ गितव का user account होना चाहिए और आपका college ID ठीक है तो मेरा approval तो मुझे मिल गया है already तो अगर आपको नहीं मिला तो आप simply आपर next option में दिख रहा होगा कि आपको अपने details fill up कर देनी है ठीक है तो इसमें मैं already signed login हो ठीक है तो अभी हम चलते हैं वापस और देखते है कि offers में क्या क्या है ठीक है तो अभी बहुत लोगों को एक doubt रहता है कि हमने student developer pack के लिए apply करने के बाद सार के सारे जो offers है वो एक साथ activate हो जाते हैं क्या तो बिल्कुल नहीं आपको one by one मतलब आपके जरूरत के हिसाब से जो जो required है उसके लिए आप apply कर सकते हैं ठीक है तो सपोज मेरे को अभी कानवा का subscription चाहिए तो मैं simply कानवा के लिए apply कर दूंगा ठीक है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कानवा का 12 month subscription मिलने वाला है तो मतलब सपोज मैंने आज apply किया तो एक साल मतलब आज से एक साल तक मुझे इसका subscription मिलने वाला है ठीक है अगर आपका student developer pack expired हो जाता है तो आप reapply कर सकते हैं ठीक है तो लेकिन उसके लिए आप student होना जरूरी होता है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं एक बार आपको फिर से offers दिखा देता हूँ वन मन का लर्ण HTML CSS JavaScript free of cost तो यह मुझे अल्रेडी मिल चुका है तो इसके लिए अगर आपको किसी का सब्सक्रिप्शन चाहिए तो उसके लिए आपको simply यहाँ पर क्लिक कर दिना है ठीक है मैंने अभी कानवा क्लिए apply किया है और वह भी मुझे absolutely free of cost मिला है तो अभी suppose मुझे डेटा कैम का सब्सक्रिप्शन चाहिए तो मैं simply यहाँ पर यहाँ से तो नहीं हो रहा है लेकिन आप कि लेट मुझे एक बार sign in करने दो उसके लिए उसके बाद आपको यहाँ पर apply का option देखी जाएगा ठीक है तो यहीं था वीडियो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक एंड शेर दिस वीडियो